दस साल पहले implant placement किया था for full mouth lower implants हमने दस साल पहले डाले थे 2013 में implant place किये थे और patient हर साल मेरे पास follow के लिए आता है आज दिखाना जाता हूँ healing कैसे और वो tissue कैसे जुड़ा हुआ है biotype कैसे preserve आप दिखाना जाओंगा you can just have a look पूरे के पूरे जो 6 implants हो उसका जो tissue है वो preserve है और यह सारे के सारे जो daant है implant है यह मैंने 10 साल पहले डाले थे सारे के सारे implant intact है कोई bone loss नहीं है और healthy tissue है और इसलिए है because यह patient मेरे पास पिछले 10 साल से हर साल में एक बार आता है evaluation के लिए follow up के लिए बहुत important है हमारे दातों की life maintenance के लिए अगर tissue healthy है न तो आपका implant भी लंबा चलेगा tissue सबसे बड़ा कारण है bone loss का infection का और inflammation around the dental implant तो इसलिए हर साल में एक बार dentist के पास जरूर जाना है for a check-up और आप देखेंगे आपके जो implants है वो lifetime चलेंगे